Hello hi everyone B.H.D online class में आपका स्वागत है बच्चों। हमने देखो पिछली वीडियो में, पिछली क्लास में हमने किया था कि त्रिभुज और त्रिभुजों से संबंधित हमने जो समबाहु त्रिभुज पढ़ा था और समद्विबाहु त्रिभुज पढ़ा था और विषमबाहु त्रिभुज पढ़ा था, उनका एरिया जिस प्रकार ज्ञात करते हैं उनसे रिलेटेड सूत्र हमने बताए थे और आपने किया भी होगा। अब देखिए चतुर्भुज, चतुर्भुज में होता क्या है, चतुर्भुज होता है वो चार भुजाओं से घिरी हुई आकृति होती है और चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना चाहेंगे तो चतुर्भुज देखिए, चतुर्भुज का क्षेत्रफल, ये चतुर्भुज की आकृति है और इसमें ये विकिरण हो गया और ये विकिरण पर डाले गए लंब हैं, तो इस प्रकार की आपको आकृति मिलेगी, वो कौन सी होगी, चतुर्भुज होगी। चतुर्भुज में बच्चों चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात किस प्रकार करोगे, जिस प्रकार इस प्रकार का आपको चतुर्भुज मिलेगा और उसमें एक विकिरण मिलेगा और विकिरण पर डाले गए लंबों का, लंबों की लंबाई मिलेगी। तो किस प्रकार ज्ञात करोगे, तो इस प्रकार ज्ञात करोगे एक बटा दो गुणा विकिरण, ये विकिरण की लंबाई गुणा विकिरण पर डाले गए लंबों का योग, एक तो ये हो जाएगा। ठीक है बच्चों, दूसरा हमारा फॉर्मूला होगा समांतर चतुर्भुज। समांतर चतुर्भुज का आपको पता है, समांतर चतुर्भुज वह चतुर्भुज होता है जिसके आमने सामने की भुजाएं तो बराबर हों और समांतर हों, तो उसमें क्या हो जाएगा, उसका क्षेत्रफल हो जाएगा आधार गुणा ऊंचाई। ठीक है बच्चों, फिर इसके बाद आता है चक्री चतुर्भुज का। तो चक्री चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे हम इस प्रकार। ठीक है, तो चक्री चतुर्भुज होता क्या है कि एक सर्कल होता है, एक वर्त होता है, उस वर्त में बना हुआ ये होता है। देखिए अभी बताता हूं मैं आपको, जैसे ये होता है यहाँ पे देखिए, जैसे ये हो गया एक क्या वर्त हो गया और इस वर्त में ये परिधि है और परिधि पर बना हुआ कोई चतुर्भुज होगा इस प्रकार, परिधि पर बने हुए ये चार शीर्ष है इस चतुर्भुज के, तो ये चतुर्भुज होगा वो कौन सा होगा बच्चों, ये होगा चक्री चतुर्भुज। ठीक है, तो चक्री चतुर्भुज में ये ए बी सी और डी है, ये तो चक्री चतुर्भुज की क्या है, भुजाएं हैं। तो पहले तो आप क्या करोगे, एस, ठीक है, तो एस ज्ञात करोगे तो A plus B plus C plus D बटे में दो, तो एस का मान ज्ञात होने के बाद यानी चतुर्भुज की चारों भुजाओं का योग करना है और दो का भाग लगाना है। फिर इसके बाद क्या करोगे बच्चों, S minus A, S minus B, S minus C और एस माइनस डी ये ज्ञात करके इस रूट के अंदर ये हो जाएगा चक्री चतुर्भुज का क्षेत्रफल। तो चक्री चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होगा, रूट के अंदर S minus A, S minus B, S minus C और एस माइनस डी। जैसे ही आप एस का मान निकालोगे उस एस के मान में ए बी सी और डी यानी भुजाएं, चक्री चतुर्भुज की भुजाएं घटानी, उनका मल्टीप्लाई करना है और आपको वर्गमूल ज्ञात करना है। फिर इसके बाद समचतुर्भुज, समचतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है, आपको पता ही है समचतुर्भुज किस प्रकार का होता है। तो समचतुर्भुज का समचतुर्भुज में चारों भुजाएं तो बराबर होती हैं, पता ही आपको, और विकर्ण एक दूसरे को लंब संधिभाजित करते हैं, तो उसका क्षेत्रफल हो जाएगा एक बटे दो गुणा विकर्णों का गुणनफल, यानी विकर्णों की लंबाई गुणनफल। कक्षा कक्षा आठ में आप पढ़ भी चुके हैं। फिर इसके बाद समलम चतुर्भुज का क्षेत्रफल, समलम चतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है एक बटे दो गुणा समांतर भुजाओं का योग गुणा मध्य दूरी, यानी जो समांतर भुजाएँ आपको मिलेगी और समांतर भुजाओं की मध्य दूरी और समांतर भुजाओं का आप योग कर लेना और मल्टीप्लाई कर देना उनके बीच की दूरी का। तो ये आपके चतुर्भुज रिलेटेड सूत्र है, इनको याद करना और आप, आपको मैं फोटो के जरिए सेंड कर दूंगा कुछ कुछ क्वेश्चन। ठीक है बच्चों, ठीक है।